Dear Friends, आज हम डिसकस करेंगे कि किड्नी का साइज इसमाल क्यों हो जाता है किड्नी का साइज इसमाल होने के बहुत सारे काराण हो सकता है लेकिन उससे पहले हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि सिंगिल किड्नी इसमाल हुई है या दोनों किड्नी इसमाल हो गई है एक kidney small या छोटी हो गई है या दोनों kidney छोटी हो गई है तो अगर एक kidney small है फॉर एक्जामपल आपने बहुत बार देखो हो गया कि बहुत सारे patient जो कि ultrasound कराते हैं ultrasound में उन्हें radiologist ये बताते हैं कि आपकी एक kidney जो है वो छोटी है या दोनों kidney छोटी है अगर एक kidney छोटी है तो उसके क्या कारण हो सकते हैं अगर सिर्फ एक kidney छोटी है दूसरी kidney सही है तो उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं पहला कारण तो ये है कि बाइबर्थ kidney छोटी है यानि कि पैदाईशी kidney जो है kidney छोटी हो गई है और उसका हमें जादा कुछ नहीं करना जो बचीवी kidney है, जो single kidney है वो normal जीवल के लिए sufficient है, काफी है लेकिन अगर kidney किसी कारण की वज़े से छोटी हो रही है तो हमें ये देखना होगा कि हम उसे reverse कर सकते हैं function को kidney के या नहीं उसकी reversibility देखनी होगी हमें तो उसके लिए जो मुख्यता कारण है, वो पहला कारण है obstruction, माली ये kidney के रास्ते में जो पूरी urinary tract है kidney, ureter, bladder, ये पूरी urinary tract है अगर इस रास्ते में कहीं कोई obstruction है अब obstruction क्या हो सकता है obstruction stone की वज़े से हो सकता है बहुत दिनों तक stone पढ़ा है हमने कोई care ही नहीं की और वो stone जो है, बहुत दिनों तक obstructive stone पढ़ा रहा है, उसने kidney छोटी कर दी दूसरा हो सकता है infection बहुत दिनों से कोई infection है chronic infection है और उस infection की वज़े से obstruction हो गया है kidney small हो गई है या फिर कोई structure बन गया है structure formation हो गया है इस पूरी unit react में, खास्तोर से ureter में, urethra में कोई structure है जिसकी वज़े से kidney में जो है, problem हो गई है उस kidney का size छोटा हो गया है और उस obstruction की वज़े से kidney छोटी हो गई है इसके लावा kidney की blood supply अगर kidney की blood supply किसी वज़े से कम है तो फिर kidney का size छोटा हो जाएगा दोनो kidney का size छोटा हो रहा है usually जो size होता है kidney का वो 9-12 cm के आसपास जो है वो normal size होता है length जो kidney की होती है लेकिन अगर 9 cm से नीचे kidney का size है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ disease कुछ ना कुछ problem है वो हमें फिर find out करनी है उसके लिए हमें nephrologist से मिलना है हमें पता करना है कि कौन सी यासी बीमारी है जिसकी वज़े से ये दोनो kidney का size जो है वो इसमाल हो रहा है उसमें एक long list of diseases आती है जिसमें हमें पता करना होता है nephrologist को पता करना होता है या physicians को पता करना होता है कि हमें किस वज़ह से ये patient की kidney जो है वो छोटी हो रही है तो उसके लिए हमें प्रोपर कंसल्टेशन प्रोपर एडवाइस की जुरूत है